हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। BSTET आपने पता ही कर लिया होगा। देखिए, बिहार के द्वारा जो है स्पेशल सिलेबस जारी किया गया है। एक्चुअली स्पेशल टीचरों की जो है एग्जाम होने वाली है और इसमें जो है पूरे सिलेबस को हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या आपको पढ़कर जाना है। बस आपको इतना पढ़ लेना है, उसकी सिलेबस मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। देखिए, बस का मतलब ये होता है जो ऑफिशियल सिलेबस है उसे ही पढ़ना है, बाकी किसी चीज़ों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ExamPattern को हम लोग फॉलो करेंगे, सिलेबस को हम लोग फॉलो करेंगे। तो चलिए इस पीडीएफ को मैं ओपन कर लेता हूं और जो भी जानकारी यहाँ पे दी गई है वो मैं आपके साथ साझा करता हूं। यहाँ से आप देख पाओगे बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा यहाँ पे इन्होंने स्पष्ट लिख रखा है BSTET, यानी कि इस एस्टेट के बाद जो है आपको एक और परीक्षा जो ली जाएगी उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा। देखिए इसमें दो सब्जेक्ट हैं, 1 टू 5 के लिए अलग से है और 6 टू 8 के लिए अलग से है। तो सिर्फ सबसे पहले जो है हम लोग 1 टू 5 के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद जो है द्वितीय पत्र यानी कि 6 टू 8 के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ से आप देख लीजिए, मैं सबसे पहले आपको सिलेबस के बारे में कुछ जानकारी दे दूं। यहाँ से देखो परीक्षा का पैटर्न कैसा रहेगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेंगे, एमसीक्यू रहेंगे और प्रत्येक पत्र में 150 बहुविकल्पीय यानी कि आपके सामने 4 ऑप्शन या 5 ऑप्शन रहेंगे और प्रत्येक प्रश्न का एक अंक आपको मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो कुल मिलाकर बात यह है कि 150 मार्क्स का एग्जाम आपसे लिया जाएगा और 150 मिनट का जो है आपको समय भी दिया जाएगा। ये मिनट हो गया, ये आप यहाँ पे मार्क लिख लो। एक्चुअली मार्क्स होता है ऐसा लगाना है, बट वो एक्चुअली लो लिख देता हूँ मैं। तो ये बातें क्लियर हो गई। आपको एक मिनट में एक क्वेश्चन को जो है आपको सॉल्व करने का समय मिलेगा। कुल जमा बात ये हुई। अब आगे देख लीजिए कैसे कैसे इसकी पासिंग मार्किंग है। यहाँ से आप देख सकते हो परीक्षा जो है सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा। कुल मिलाकर बात यह है कि एग्जाम आपका ऑनलाइन लिया जाएगा, ऑफलाइन पेपर नहीं होगा। अब देख लीजिए कुछ सिलेबस के बारे में जानकारी के अलावा जो है पासिंग मार्क्स क्या रहेगा। अगर आप जनरल से आते हैं तो 50% में आपका काम चल जाएगा, यानी कि 75 नंबर आपको लाने हैं 150 में। पिछड़ा वर्ग से अगर आप हैं तो 45.5% अंक लाना होगा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो बयालीस दशमलव पाँच जीरो में आपका काम चलेगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए 40%, दिव्यांग के लिए 40%, महिला के लिए 40% अंक रहने वाला है। इससे आपका काम चल जाएगा। अब सिलेबस को हम लोग थोड़ा सा जो है एक बारीक नज़र देख लेते हैं। यहाँ से देखिए पहला जो पेपर होगा उसमें बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा। याद रखिएगा पूरे बाल विकास को आपको पढ़ना नहीं है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, इन्होंने एक वर्ड लिखा हुआ है विशेष एवं समावेशी शिक्षा के संदर्भ में। देखिए आप भले ही स्पेशल एबल बच्चे को पढ़ा रहे हो, यानी कि जो, जो देख नहीं सकते हैं, सुन नहीं सकते हैं, बोल नहीं सकते हैं, ऐसे बच्चे को पढ़ा रहे हो, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको सबको एक साथ पढ़ाने में जो एक्चुअली अगर कोई साधारण बच्चा है, सामान्य बच्चा है, उसके साथ जो है अति साधारण यानी कि जो देख नहीं सकता है, पढ़ नहीं सकता, वो अगर बैठ के पढ़ेगा तो वो अच्छा कर पाएगा। तो ऐसे में आपको समावेशी शिक्षा यानी कि इंक्लूसिव एजुकेशन को अच्छे से पढ़ लेना है। इंक्लूसिव एजुकेशन में जो बातें कही गई है उसे आपको पढ़ लेना है।
आगे देखिए 30 क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा सीडीपी से, और 30 क्वेश्चन के लिए आपको 30 मार्क्स जो है यहाँ पे देखने को मिलता है। आगे देख लेते हैं, भाषा एक में जो अनिवार्य विषय है हिंदी, उर्दू, बंगला में से कोई एक आपको चुनना होगा। एक सब्जेक्ट यहाँ से, एक सब्जेक्ट आपको जो है इंग्लिश लेना ही होगा, ये अनिवार्य है। यहाँ से आप जो है किसी एक को चुन सकते हो, लेकिन इंग्लिश जो है अनिवार्य है। तीस तीस अंकों का प्रश्न आपसे पूछा जाएगा। आगे देखिए गणित है और पर्यावरण अध्ययन है। अगर मैं आपको बोलूं कि ऐसा सिलेबस आपने सी टेट में देख रखा था तो बिल्कुल जी हाँ, वन टू फाइव के लिए सी टेट में आपने ऐसा पेपर जो है अटेम्प्ट किया ही होगा। लेकिन ये जो सीडीपी है पूरे सीडीपी को मत पढ़ना, बाकी यही बातें थी। तो ये था सिलेबस और मोटा मोटी जो जानकारी थी आपके सामने मैंने रख दी है। और कोई इसमें विशेष जानकारी एक्चुअली डिटेल्स में इन्होंने सिलेबस नहीं दे रखा है कि सिलेबस कैसे जो है एकदम डिटेल्स में जो है इन्होंने नहीं बताई है। और हाँ, एग्जाम में आपका जो है नॉर्मलाइजेशन होगा, इस बात का खास ख्याल रखिएगा। तो कोशिश करिएगा कि आपको जो पता है वही पूरा करें, अदरवाइज जो है नॉर्मलाइजेशन में आपके शिफ्ट में अगर आसान प्रश्न आया है और आपने गलती कर दी है तो फिर आपका जो है थोड़े से प्रॉब्लम में आप फंस सकते हो। और सिलेबस के बारे में इन्होंने डिटेल से नहीं बताया, टॉपिक वाइज सिलेबस इन्होंने नहीं दिया है, तो पेपर भी अभी इससे पहले नहीं हुआ है। तो हो सकता है कि आप क्या करो कि जहां भी स्पेशल एजुकेटर के एग्जाम हुए हैं तो उसके लिए जो है आप क्या कर सकते हो, पेपर ले सकते हो, देख सकते हो। तो मुझे ईमेल कर लेना your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे, तो वहाँ से अगर कुछ स्पेशल एजुकेटर के पेपर है वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। इंस्टा पे हो तो मुझे फॉलो कर लीजिए at the rate I Mithun Singh पे, तो वहाँ से भी आपको मैं previous question paper available करा दूंगा। वीडियो को यहाँ तक देख लिया, अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार जय हिंद जरूर लिखिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जय हिंद, thank you so much.